बहुत समय पहले की बात है, एक पूनम नाम की लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी, वो गाउं के स्कूल में ही पढ़ने जाया करती थी, उसके स्कूल में सभी बच्चे बड़े गरों से आते थे, जो बहुत अमीर थे, और पूनम एक मिडल क्लास फैमिली से बिलॉं करती थी, उसके पिता छोटे मुटे किसान थे और उसकी मा एक हाउस फाइफ थी, वो घर के सारे काम करती थी, एक समय ऐसा आया, जब पूरे शहर में टमाटर के रेट अचानक से बहुत जादा हो जाते हैं, और कोई भी गरीब और मिडल क्लास यक्ती टमाटर नहीं खरीतता है, केवल अमीर लोग ही टमाटर खरीतते थे, टमाटर का रेट बढ़ता ही जा रहा था, और बढ़ते हुए रेट को देख सर, बड़े-बड़े व्यापारियों ने टमाटर के स्टॉक रख लिये थे, और उन टमाटरों को उचे-उचे दामों में बेच रहे थे, अब गरीब और वेडल क्लास लोग टमाटर नहीं खरीत पा रहे थे, जिसकी वजा से उनके घरों में बनने वाली सब जीयों का स्वाद कम हो गया था, बच्चे भी समसियां खाने में नखरे कर रहे थे, मा, यह अपने कैसी सबजी बनाई है, आलो वाल कर रख दिये हैं बस, इसमें ना तो टमाटर है और ना ही कुछ और, एक तम बे स्वाद खाना लग रहा है, मैं इससे बिल्कुल नहीं खा खाओ, मारकेट में टमाटर का रेट कितना जाधा बढ़ गया है, आज़कल तो लूग टमाटर जैसे भोल ही गए हैं, केवल अमीर लोग ही टमाटर खा सकते हैं, अगर हम लोग टमाटर खाने लगे, तो हमारा सारा पैसा तो टमाटरों को खरीते में ही निकल जाएगा, मा, मैं खाना बिल्कुल नहीं खाऊंगी मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है आप मेरे लिए एक package मेगी बना दो क्योंकि ओनम ने दो दिन से कुछ नहीं खाया था तो उसकी मा उसके लिए मेगी बना देती है वो जैसे ही मेगी देखती है उसको मैगी में टमाटर नहीं दिखते वो गुसे में अपनी माँ से कहती है ओ माँ आपको पता नहीं है मैं बिना टमाटर के मैगी नहीं खाती हूँ फिर आपने इस मैगी में टमाटर क्यों नहीं डाला मैं कुछ नहीं जानती मुझे टमाटर ही खाने है पूनम की तरह ही बाकी शहर के लोगों का भी यही हल था पर टमाटर के रेट इतने महंगे हो जाने की वजह से उसे कोई खरीद नहीं पा रहा था और ऐसे ही बहुत दिन बीच जाते हैं टमाटर के रेट कम नहीं हो रहे थे व्यापारी टमाटर को उचे-उचे दामों में बेच रहे थे और मोटा पैसा कमा रहे थे उन्हीं में से एक व्यापारी थे पेटूलार वो इस गाउं का सबसे बड़ा व्यापारी था और उसने आसपास की गाउं से सभी टमाटर सस्ते दामों पर खरीद लिये थे और उनको देश दाम पर बेच रहा था उसने मौके का फायदा उठा कर बहुत सारे पैसे कमा लिये थे और दिन प्रति दिन वो बहुत अमीर हो गया था गाउं में गरीब और मिडल क्लास के लोग बहुत ही जादा दुखी थे सभी गाउं वाले अब दुखी होके बैठे थे तभी आसमान से लाल परी देखती है कि गाउं के सभी लोग लाल लाल टमाटर के रेट महंगे हो जाने की वज़ा से बहुत परिशान है फूपरी अपना भेश बदल कर समीन पर आ जाती है और अपने जादू से टमाटर लेकर भारती पर बेचने लगती है टमाटर ले लो टमाटर 20 रुपे किलो टमाटर 200 रुपे वाले टमाटर हो गए 20 रुपे में टमाडर ले लो टमाडर स्वादिश्ट लाल लाल टमाडर अरे ये देखो 200 रुपे वाला टमाडर 20 रुपे में चलो चलो हम भी देखते हैं कैसे हैं टमाडर 20 रुपे किलो वाले टमाडर वाली बात पूरे गाओं में फैल जाती है और सभी लोग पर इसे टमाडर खरीते हैं सभी लोग बहुत सारे टमाडर खरीद लेते हैं क्योंकि उनको इतने सस्ते रेट पर मिल जो रहे थे। तबहीं लोग टमाटर खरीद कर अपने घर ले जाते हैं और पकवान बना कर खाते हैं अपसेट पेटुलाल का काम कम हो जाता है वहीं वो देखता है कि उसके पास कोई टमाटर खरीदने नहीं आ रहा तभी वहां देखने आता है कि आखिर माजरा क्या है अच्छा तो ये बात है ये लड़की 20 रुपे किलो में बेच रही है अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरा लगाया हुआ सारा पैसा बरबाद हो जाएगा मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही होगा नहीं तो इस बार बड़ा गाटा हो जाएगा इतना सोच कर सेठ अपने घर चला जाता है वो वहां से अपने आदमिय को भेज कर उस परी को उठा लेता है और उसे एक कमरे में बंद कर देता है और उसके सारे टमाटर अपने गोदाम में रख लेता है अब परी ने अपना भेश बदल लिया था इसी वजह से उसकी जादूई शक्तियां काम नहीं कर रही थी अब उसे बचाने के लिए केवल रानी परी ही आ सकती थी पर रानी परी को ये बात पता कैसे चलती की परी को सेट पेटूलान ने कैद कर रखा है दो दिन निकल जाते हैं सेट पिटुलान की बेटी अपने घर वापस आती है तब ही उसे एक आवास सुनाई देती है वो उस आवास के पीछे पीछे चली जाती है वो देखती है कि एक कमरे में एक लड़की को कैद कर रखा है सेट की बेटी उसे पूछती है कौन हो तुम और यहां क्या कर रही हूँ तुम्हारी हालत तो बहुत बुरी लगती है तुमने तो कई दिनों से कुछ नहीं खाया है मुझे बताओ तुमको यहां कौन लेकर आया है देखू मैं एक परी हूँ और मैं यहां धरती पर लोगों की मदद करने आई थी टमाटर के रेट इतने जादा बढ़ जाने के कारण लोग काफी जादा परिशान हो गए थे इसी वजह से मैं उनकी मदद करने आई थी पर तुम्हारे पिता जी ने मुझे कैद कर लिया है अगर आप एक परी हो तो आप अपने जादू से आजाद हो जाओ बाहर निकल जाओ वो दरसल बात ये है कि जब मैं धरती पर लोगों की मदद करने आई थी तो मैंने एक आम लड़की का रूपधारन किया था जिसकी वजह से मेरी शारी शक्तिया खत्म हो गई अब मुझे केवल रानी परी ही बचा सकती है अच्छा अगर ऐसा है तो मैं आपको इस कमरे से बाहर निकाल सकती हूँ पर मेरे पिताजी से ये बात मत कहना कि मैंने आपको इस कमरे से बाहर निकाला है तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद तुम बहुत अच्छी लड़की हो इसके बाद परी वहां से बाहर निकल जाती है और वो रानी परी को याद करती है और रानी परी आकर परी को उसके जादूई शक्तियां वापस कर देती है उसके बाद सेट को सबक सिखाने के लिए परी और रानी परी उसके बास चाती है और उसके सारे टमाटरों को अपने शक्तियों से खराब कर देती है बेटुलाल जब ये देखता है कि उसके सारे टमाटर खराब हो गए तो वो बहुत परेशान हो जाता है और फूट फूट कर रोने लगता है सेट जी, जैसा आपने लोगों के साथ किया वैसा आपके साथ भी तो होना चाहिए तो कैसा महसूस हो रहा है आपको जब लोगों को इतने महगे टमाटर बेचे तुमने तो बहुत खुश हो रहे थे पर आज जब तुमारे साथ टमाटर खराब हो गए तो तुम्हें दुख हो रहा है ज़रा गरीब लोगों के बारे में तो सोचो जिनके घर में बच्चे बड़े बूड़े दिन में खाना नहीं खापा रहे मैं अब सब समझ गया हूँ मुझे माफ कर दो बरे मैं सभी लोगों से माफी मानता हूँ मैं आगे से कभी ऐसा नहीं करूँगा मैंने कभी किसी के बारे में कुछ नहीं सोचा पर आज मुझे बहुत बड़ा घाटा लगा है अब चाकर मुझे समझ आ रहा है कि गरीब लोगों को कैसा लगता हूँगा उसके बाद परियां सारे टमाटरों को फिर से सुन्दर और ठीक बना देती है और वहां से चली जाती है उसके बाद से टमाटर सस्ते दामों में बेचने लगता है और सभी से माफी मांग लेता है और सभी लोग फिर से टमाटर खाने लगे तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज ही ये कहानी जल्दी से हमें कमेंट में बताओ और ऐसी ही कहानियां रोज देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो